आप सब का बहुत बहुत नवशकार और स्वागत है और धन्यवाद करना चाहूंगी मुंबाई कैंसर असोसियेशन का कि आज उन्होंने यहां मुझे निवंतरन दिया आने के लिए मैंने काफी बादे सुनी और काफी कुछ समझ आया थोड़ी चीज समझ में नहीं आया लिकिन इतना सब ने कहा है एक चीज मैं समझती हूं जो बहुत ही important है वो है जो लोगों की stress भरी जिंदगी and specially जो आप लोगों का काम है जो police job है वो मैं समझती हूं सबसे stress भरा या सबसे tension भरा, सबसे suspense भरा काम है कुछ आसान नहीं है आपकी जगे में रहना या आपकी वर्दी में रहना और उसे सही धंक से निभाना उसके लिए पहले तो मैं आप लोगों को salute करती हूं लोगों का आपको प्रेवा लेडी चाहिए कि आप अपनी जिंदगियां कैसे lead करते हैं कैसे कैसे बिताते हैं इस जिंदगी में बहुत जरूर stress बहुत है और मैं समझती हूं वैसा वो stress है जहां आपको उस मुकाम तक लियाता है जहां आपको लगता है या एक cigarette ले या थोड़ा सा तमाको खाले थोड़ी stress relaxation हो जाएगी या दिमाग हलका हो जाएगा होता है के नहीं बिल्कुल तो यही एक main कारण है मुझे लगता है आपके job में या जो police force में है कि कही न कहीं वो एक relaxation की जरूरत पड़ती है उसको किस तरीके से tackle किया जाए उसके लिए एक अलग कुछ और रास्ता निकाला जाए जहां पर आप मैं एक छोड़ा सा incident दूँगी हम film industry में भी बहुत tension है बहुत pressures है, public life है media का pressure है, कोई कुछ बोल रहा है तो कोई कुछ बोल रहा है लेकिन हाँ जरूर ये है कि कभी न कभी ऐसे चीजें हो जाती है कुछ ही दिन पहले ये paper में भी आया था मुझे offer हुआ था जैसे मैं बता रही थी ये goodka का और पान मसाले के जो endorsements होते है, ads होते है मुझे भी offer हुआ था और मुझे always इस एक ये बात जहन में रहती है दिमाग में रहती है कि पापा ने बहुत पहले बोला था कि बटा पैसे आते रहेंगे लेकिन जो आपका आत्मा विश्वास है और जिस morals में आप यकीन करते हो उस रास्ते से कभी डग मगाना नहीं तो जहां जहां ये मुझे endorsement offer हुआ पैसे बहुत अच्छे थे चलो एड्स में हम आर्टिस लोग भी कमा लेते हैं में तो हमारा जॉब ये है acting करना, films करना, ads करना लिकिन जहां इसकी बात हुई मैंने करने तोडे मैं आज खुद एक माँ हूँ मेरे दो छोडे बच्चे हैं और उसके इलावा मैं कुछ लोगों की शायद role model हूँ जिस तरीके से आप है आप लोग यकिन नहीं करेंगे कि मैं जब college में थी किरन बेदी की fan थी और मुझे IPS का exam दे रा था लेकिन मों हुआ नहीं फिल्में हो गई मैंने पुतर के पूल साइन कर ली है थे इस तरीके तो ये जब आड मुझे आया मुझे believe me पांच मिनट भी नहीं लगे मैंने अपने एजिन को बोला नहीं है पर बोला पहले सुनो तो सही द्या विलिंग टू गिफ सो मच मैं का नहीं आड जो असूल है असूल है ये आड तो मैं करूगी नहीं और वो पेपरों में भी आया था बहुत बड़ी बात बन गए थी कि मैंने पार्मसाले का इंडॉस्मेंट इतने इतने में मना कर दिया था लिकिन जहां तक कि आप लोग की बात है आप लोग की जिंदियां junky भी ऐसी ही stressful है तो कहीं न गहीं आपको जो अपने असूल है आप भी किसी के रोल मॉडल है तो अगर हम फिलम इंडॉस्ट्री की बात करते कि हमारे heroes और heroids role models है और कहीं न कहीं हमें अपने असूलों को पकड़ कर चलना चाहिए कि आज बच्चे देख रहे हैं, लोग देख रहे हैं और मुझे एक अच्छा example सेट करना चाहिए उसी तरह आप हम लोगों के लिए role model हैं आप लोग हमारे hero हैं आप हमें सुरक्षित रखते हैं हम तो picture हो में कर लेते हैं आप तो real life में stress लेते हो तो बात ये हुई कि अगर आप अपने आपको hero नहीं मैसूस करोगे तो आप हमारी hero के सिपरोगे खुद में अपने आप पे अपने आपके hero बनो बोलो यार इसकी जरुवत नहीं है तो आप आज नहीं कर नहीं इसी समय बोलो गया इसकी जरुवत नहीं है तो thank you very much मैं अपने आप में अंदर से ही बहुत strong हूँ और अपने आपका hero हूँ आपके नहीं आप अपने परिवार के भी hero बन जाओगे और हमारे भी hero बन जाओगे क्योंकि हम यही बात पहलाने के लिए तो thank you very much कि आप लोग आए हैं और आप लोग बहुत patiently सुन रहे हैं भूग भी लगी होगी लग्स टाइम होगे लिकिन थोड़ी देर और यह message आप अपने आप में ही नहीं रखे यह message आप आगे ले जाए और आगे भी आपके कॉलीग्स हैं आपके दोस्त हैं उसमें पहलाईए तो हम सोचेंगे कि हमारे इवेंट सक्सेस्फुल हुआ बहुत बहुत धन्यवाद जैना मैं समझती हूँ ऐसे इवेंट्स और होने चीए तो आगे इनको भी एही फॉलो करना चीए और कहीं न कहीं यह बहुत एक अच्छा इनिशेटिव है कि पुलीस स्टेशन को स्मोग फ्री बनाना तो आइप जिसे पॉजिटिव स्टेप यह बहुत काम्याब होना चाहिए प्रशेश के प्रविना, पॉपाइमेलमेंट की बात आई है यहांगा तो अब करना था भी नहीं है। इस विए लोग में पॉपाइमें आप पीनियों पॉपिट के लिए ? तो अगर हम अच्छे एग्समेण सेग करें, तो आगे लोग यही फॉलो फिरेंगे. Thank you. Thank you so much. Thank you for supporting the cause. यह जैसा कि हमारी police force, वो भी हमारी role models है, तो अगर हम जो main members of society, जो people look up to us for something or the other, तो अगर हम अच्छे एक्जाम्पल से करें, तो आगे लोग यही फॉलो करेंगे. तो आज हम महसूस नहीं करते हैं, हमारी परिवार महसूस नहीं करते हैं, अलग-अलग administrative blocks हैं, यह सब हम टबैको फ्री जोन करना चाते हैं, और जो हमेशा फिल्मों में मुंबई पुलिस के लोगों को यह करते हुए दिखाते हैं, हम लोग यह बंद हो जाएं. मुंबई पुलिस का किस सर का response रहा है? हर दिन, every single day, 365 दिन होते हैं साल के, हर दिन 5,000 बच्चे पुरे इंदोस्तान में तंबापू का सेवन शुरू करते हैं, उनका जो अनुभव है, उनका पहला स्वाव है, पहला experience, उनको लेके चलना पोगता है, खुछ भी अगर बोलना है, इस सब चीजे एक reality है, और इसे प मुंबाइक पूलिस बना, वीवेक बीच में घबर आई थी कि आपने नागपूर में एक इंस्टिट्यूट है, उसमें भी आपने फंडिंग की है, तो खोड़ा बताएंगे, यह सब चीजें जब होती है, तब बात करना अच्छा लगता है, मेरा इंट्रेस्स जादा काम म अपना नाम जोडने का कोई शौक नहीं है, तो मैं इसको अच्छा होगा, तब आप लोग सरहेंगे, तो अच्छा होगा, इसके बार में प्रचार नहीं करना चाता, लेकिन आज मैं तह दिल से शुप्यादा करना चाहूंगा, जीव परिवार का, लिवेदी जी मेरे साथ म हैं, और इन्होंने जिस तरह से एक फोन को पर में ने कहा कि हमें स्पॉंसर चाहिए, ये इवेट कराने का, CPA के पास हमेश्या फंट की तंवी रहती है, क्योंकि हम हजारों पेशेंट्स की फ्री कीमोथरेपी और फ्री दवाएं हम देते हैं, गरीज जो पेशेंट आते हैं तो हमें इनको एक फोन किया और उनने पूरा इवेंट स्पॉंसर किया और नहीं सिर्फ इवेंट स्पॉंसर किया, इनने कहा कि हम आपके साथ खड़ें, तो ये भावना, ये प्रेम अगर और लोमों से मिले, CSR की तरफ, corporate social responsibility की तरफ, तो बहुत सारी प्रॉब्ब्ब्ब् आपको बहुत सारी दूसरे सवाल भी होगे, बट मैं अपने फिल्मों के बारे में भी भास करूँगा, तो ये जो संदेश है, ये बहुत सीरियसी आवाम सब पहुंचे लोगों तरफ, बहुत सारी चीज़े हैं जिनके लिए हम मुंबई बाले खासकर आप लोगों को थैं होगे हैं, मुझे इस Cancer Patient Aid Association परिवार के साथ जोड़कर और brand ambassador होकर और इस से बड़ा गर्व गौरव जो आज उन्हें ने मुझे दिया है, जो प्यार मुझे देते हैं जब ही मैं cancer pediatric बच्चों से मिलता हूं और जिस तरह से वो मुझे प्यार से बेवे भाहिया कहते हैं, मेर उपरवाली भी प्रिपा से बहुत सारे अवर्ड जीते हैं, लेकिन वो सब अवर्ड एक तरफ और ये प्यार एक तरफ CPA में और हमारी police में एक चीज कॉमन है, सेवा की भारणा, 46 साल से हम लोग सेवा करें और आप लोग तो इससे कई ज़्यादा, पूरार वहारे पर कंद्रक्रत मोज़ करने तया। मुंबई आपको जवाब मिल जाएगा मुंबई इसके लिए आपका सरून करता हूँ और हमको हमारी पुलिस के जितने करमचारी है उन सब को शम्ता के लिए हम 100 प्रतिशत देते हैं मार्क्स मेहनत के लिए निस्वार्थ भावना से काम करने के लिए हम 100 प्रतिशत मार्क्स देते हैं लेकिन टबैको में हम अगर 70 प्रतिशत देंगे ये बहुत बुरी बात है हमारी वर्दी पे एक धबबा है धबबा ये हमको हटाना है कुछ भी करके हटाना है मैं यही कहना चाहूंगा कि हमारी फिल्मों में 1950 से लेकर 2015 तर कभी भी हम किसी कॉंस्टेबल का सीन देखते हैं कि कॉंस्टेबल गड़ा है चाहे ट्राफिक कॉंस्टेबल हो चाहे पुलिस वादा हो तो दो तीन चीज़ें कॉमन रहेंगी एक तो उसका नाम पांडू रहेगा दूसरा उसको हम यह करते वे दिखाएंगे ऐसे कि तम बापू रगड़ रहा है मसाला रगड़ रहा है अपने पोट के पिछे टावेगा लगी यह चीज़ कैसे बंद होगी जब हम यह लाइफ देखेंगे ने जब यह चीज़ पुरानी हो जाएग तब फिल्मों भी दर् मसाला गुटका यह सब रगड़ना बंद करो और क्रिम्नल्स को रगड़ दिरो हमने पिछले साथ बहुत सक्सेस्टी के साथ किया सिंगल जी का नहां इनकी मदद से हमने बहुत सक्सेस हजीव किया है और मेरी यह मंशा है मेरी यह विश्वास है आप लोगों में आज अपन पूरी पूरी मुंबे पूलिस टबैको मुक्त होनी चाहिए हमारे पास 93 कोली स्टेशन है मैंने सुना है मैं राइट से और 55,000 पूलिस कोर्स असरी जानी कह रहे हैं तो मैं चाहूंगा कि टबैको मुक्त हम बने और पूरे हिंदोस्तान को एक मिसाल बनके दिखाएं और इ अगर उन्होंने अचीव कि 90 दिन हम टबैको फ्री रहे तो मैं स्वयम महां पर आऊंगा सब्कार करूंगा और लहां पर एक पोस्टर लगाँगा इसे टबैको फ्री करूंगा कि शूटिंग हो कुछ भी हो मैं आऊंगा और आप लोगों का सब्कार करूंगा और यह मेरी इक्षा है कि आप ऐसे करें बाकी एक और बात के नहां जाओंगा कि जैसे हम प्रेरित करते हैं आज बहुत अच्छा लगा कि हमारे पुलिस वाले इतने आला अफसर आएं और ज तो अच्छा लगा कि कितनी प्रेरणा है हमारे अफसर देते हैं हमारी फॉर्स को फॉर्स वाले बड़े अफसरों की बात सुनकर इतने इंप्रेस हो जाते हैं तो आपका इसमें बहुत बड़ा एक रोल रहेगा और आप तो इसी तरह इनको इंप्रेस करते रहिए कि तब आपको हमको छोड़ना है और मुझे लग रहा है कि आपके मारत दर्शन में ये काम हो जाएगा एक साल ही अंदर हो जाएगा डब्ली वेचो भी हमको बहुत सपोर्ट करते हैं हम इस गिल्ग तो बहुत सालों से हमारे साथ ही हैं दस साल परे उन्होंने मुझे जिस तरह से अवर्ड दिया था पूर्सकाल दिया था वर्डल का ऑगनाजेशन ने उससे मुझे इतनी प्रेरणा मिली जो मुझे अच्छा लगा चाती चौड़ी हो गई कि ये करना है और फाइनल बात में यही कहूंगा कि मैं जानता हूं मेरे पुलिस में बहुत सारे दोस्त हैं हर ल आप लोग उनका शुक्र बजार रहूंगा लेकिन तब मैंने देखा कि जब फुलिस वाले पर स्ट्रेस रहता है प्रेशर रहता है तब वो सोचता है कि ये स्ट्रेस निकाल लेगे ने थोड़ा से मैं सिगरेट पी लूँ नशा कर लूँ तंबाकु गुटका कुछ कर मैं कहना चाहूंगा कि अगली बार आप इसका ये तंबाकु का पाउच खोलने लगी तो इतना याद रख लेना कि आप खुद का तो स्ट्रेस कम कर रहे हो लेकिन वो लोग जो आपके लिए जीते हैं आपका परिवादा आपके बच्चे आपकी वाइफ त्रेस कम कर रहे ह लेकिन वो लोग जो आपके लिए जीते हैं आपका परिवादा आपके बच्चे आपकी वाइफ आपकी माँ आपके पिता आप उनको ये स्ट्रेस दे रहे हो क्योंकि कभी न कभी ये जो है ये मौत का EMI है जितनी बार आप खाओगे जितनी बार EMI बढ़ते जाओगे एक नए इन दिन ये आपको लेके जाएगा ये मौत का EMI है तो आप अपना स्ट्रेस हटानी के लिए इंसान बहनात करता है कि अपने परिवार पर कोई स्ट्रेस ना है इंशुरंस इससे निकालता है कि मैं गया तो भी चलेगा परिवार वाले सुरक्षे दोने चाहिए ये बा जो बास्ट पाई ये झालता है कर दो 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 कर कर दो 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 कर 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 कर दो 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 कर कि अचर ठीं खुर दो कि अच्ड़ येसे lock लूज कर दो क् हिरए को अजू कर दो कहित कर दो कि अबच रस्टेड़ें आप कि यहां ही हैं मुंबई पुलिस में महाराश्य पुलिस में जिनको अभी जिनके पास अपने पर्सनल अपने स्वय तंबाकू की कोई भी प्रोड़क्ट हो तंबाकू हो कुछ भी हो यहां कि आद डाल दीजिए यह दिखने में एक सिंबल है लेकिन हम कई साथ से करें और हो है पिछले साल हमने बीएस्टी के साथ में भी किया था और बहुत सारे करमशारियों ने उसमें डाला और उसके बाद इस चीज़ का भी एक ऐसा जादू है कि वो तंबाकू से पिचा छूड़ गया तो आवहान करूंगा अगर कोई है तो प्लीज आईए शर्माईए मत आके इसमें डाल दीजिए थैंक्यू मनूल प्लीज प्लीज तंबाकू खाऊ नका तंबाकू खान्या मुले तोंडाचा कैंसर अवी जीन पर्ण जाओ शक्तों मनूल प्लीज प्लीज तंबाकू खाऊ नका उन्हें जुबान का कैंसर हुआ है इस माइने के हंत में उनको ऑपरेशन होगा जिसके बाद उनकी आवाज शायद हमेशा के लिए चली जाए मगर ये वॉइस बॉक्स इन्हें हेल्प करेगा आगे कम्यूनिकेट करने में कृष्णा जंगम ये भी 31 साल के हैं और माउंट कैंसर के पेशन्ट है पिछले आठ सालों से तंबाकु चबाने की आदत है इनके पेरेंट्स हैं इनके घर में जिनके उमर काफी ज़्यादा है और अब इन्हें ये लग रहा है कि आवाज जाने के बाद सभी चीजों के लिए पेरेंट्स पर डिपेंड करना पड़ेगा करना प्राण जाने के लिए जाने के लिए रहा है एक पर जोरदार तालियों से स्वागत किया जाए हमारे बीच हमारे एक और गेस्ट आ चुके हैं रवीना टंडन जी के लिए इनके कारम बहुत सारे पुले सारों काम बड़ा होगा जंदगी में कभी ना कर भी है ना आगे बढ़ते हैं एक और बहुत ही खास इंसान है जोने हम यहाँ पर रेकिनाईज करना चाहते हैं डॉक्टर अनिल सिंगल यह चीफ मेडिकल ऑपस्ट कैंसर पेशिंट सेड असोसिएशन ने प्री बीस्टी बना दिया और डॉक्टर सिंगल इनके सारे एफर्ट्स की वजह से काफी सारे बीस्टी एंप्लोईज हैं जो तंबागू रहित हो पाये हैं करना चाहते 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 हैं कर दो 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 कर दोак कर दो कर दो मुझे मालूप था के मुवीज को टोबाको फ्री करने की कोशिश की पूरी फिल्म इंडस्ट्री ने काफी सपोर्ट दी अगर उस फिल्म में तंबाकू का यूज होगा तो डेफिनितली आप शुरू में स्पोर्ट्स देखेंगे 30 सेकिंड्स के लेकिन थोड़ा बरिसम है रवीना जी भी आहा है I just went and watched Bombay Velvet I think you were fantabulous in that लेकिन फिर से smoking का जो प्रचलन है मुवीज में बहुत बढ़ गया है Bombay Velvet पूरी पिक्चर आप बिना तंबाकू के नहीं देख सकते थे हर आप्मी हर मिनिट स्मोक कर रहा है Of course it was a period film 1949 की थी तो शायद उस समें सब लोग करते थे बट ने आप ने बिलकुल ने किया I know, I know Unfortunately